Hello guys, welcome back to my YouTube channel और आप पढ़ रहे हैं यहाँ पे दिव्या वर्मा के साथ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये आपका बीए फाइनल ईयर का English literature का थर्ड paper है।
और हाँ दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि आप लोगों के हंड्रेड क्वेश्चन आएँगे, जिसमें से आप लोगों को केवल सेवेंटी फाइव ही करने हैं। कुछ लोग इसमें गड़बड़ कर आए हैं, हंड्रेड के हंड्रेड करके आ गए हैं। आप लोग ऐसा ना करें, इसलिए मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर रही हूँ। बाकी आप लोग इंटेलिजेंट हैं क्योंकि बीए फाइनल ईयर में आ गए हैं, छोटे बच्चे तो हैं नहीं। नोटिस वगैरह आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि कुछ लोग करके आए हैं, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को मैं पहले से ही बता दूं ये चीज़। बाकी आपका अगर जो ये सेकंड paper होगा तब तो आपको पता ही होगा पहले से ही कि कितने क्वेश्चन करने हैं, कितने नहीं करने हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो तुरंत बेल आइकॉन को प्रेस करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इसका लाभ उठा पाएँ। वीडियोस बनाने में गाइस बड़ी मेहनत लगती है। आप लोग वीडियोस देख के चले जाते हैं, ना लाइक करते हैं, ना शेयर करते हैं, ना सब्सक्राइब करते हैं। क्या जाता है भाई, कर दिया करिए। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन रहा first number, what is name of the wild colonial boy in the poem. Option आपके रहे A Jack, B Dolan, C Jack Dolan, D Dolan Jack. बताइए आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। तो इसका आंसर रहेगा गाइस सी जैक डोलन। ठीक है दोस्तों, next, account for Jack Dolan's parents. Option देख लीजिए, A poor, B rich, C violent, D poor but honest. बताएं आप लोग। तो इसका आंसर आपका रहेगा D poor but honest. Next, where was Jack Dolan born. Option देख लीजिए, A Maine Castle, B Castlemaine, C Casterbridge, D Dorsetshire. बताएं आप लोग।
दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताते रहिए। तो इसका आंसर रहेगा बी कास्टलमैन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Four number question, how many warriors come to arrest the wild colonial boy? Option देख लेते हैं। Numberless, B four, C three, D two. आप लोग बताते रहिए कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर रहेगा सी थ्री। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। Five number question, who robs a जज in the poem? Option A Jack, B Dolan, C Jack Dolan, D Dolan Jack. तो इसका आंसर रहेगा सी जैक डोलन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। First number question, if the lover is willing to marry in the poem? Option yes no. आप लोगों को यस और नो में आंसर देना है। क्या रहेगा बताएं आप लोग इसका।
तो इसका आंसर रहेगा यस। ठीक है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। 2 number, if the beloved is willing to marry in the poem, yes no में आंसर देना आप लोगों को है, बताएं आप लोग। तो इसका आंसर रहेगा बी नो। ठीक है दोस्तों, next question 3 number, if the love is unwilling to marry in the poem, yes no में इसमें भी आंसर देना आप लोगों को है, बताते रहिए आप लोग। तो इसका आंसर आपका रहेगा बी नो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। 4 number, if the beloved is unwilling to marry in the poem, yes no में आंसर देना है इसका भी। तो इसका आंसर रहेगा यस। ठीक है, next question 5 number, after marriage the love become husband and treats the wife as a, option देख लेते हैं दोस्तों। A slave, B friend, C mistress, D wife. बताएं आप लोग इसका आंसर। तो इसका आंसर रहेगा ए स्लेव। ठीक है दोस्तों, next question 6,
In future on finding better choice they would be free to have better. Option देख लेते हैं।
A business partner, B life partner, C in laws, D dowry. तो इसका आंसर क्या रहेगा गाइस?
तो इसका राइट आंसर रहेगा B life partner. Next seven number, the yoke of slavery is to treat the wife as a. Option देख लेते हैं, A slave, B friend, C mistress, D wife. बताएं आप लोग इसका आंसर। तो इसका आंसर रहेगा ए स्लेव। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। First number question, the poem Milborne consists of dot dot stanzas. Fill in the blanks हैं ये आप लोगों के, बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा।
ऑप्शन देख लेते हैं, A six,
B five, C four, D three. तो क्या रहेगा गाइस इसका आंसर? बताते रहिए आप लोग कमेंट बॉक्स में, बाकी शेयर भी करते रहिए साथ ही साथ। आंसर आपका रहेगा बी फाइव। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। Two number question, each stanza in the poem Milborne consist of dash lines. Option देख लेते हैं guys, A six, B five, C four, D three. बताएं आप लोग। क्या रहेगा इसका आंसर? बताते रहिए आप लोग फटाफट।
गाइस साथ ही साथ आप लोग शेयर भी करते रहिए। इसका आंसर आपका क्या रहेगा? सिक्स, ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका three number, Chris Wallace suggest the citizens of Melbourne are. Option देख लेते हैं, A helping, B happy, C self centred, D brave. बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। साथ ही साथ आप लोग शेयर भी करते रहिए दोस्तों, और मेरे वीडियो को अभी भी लाइक ना किया हो तो लाइक भी कर दीजिए। तो इसका राइट आंसर गाइस रहेगा सी, सेल्फ सेंटर्ड। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वन सेकेंड गाइस, आपका रहा four number question, Melbourne exists in. Option देख लेते हैं दोस्तों, A America, B Japan, C Australia, D Africa. बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। इसका आंसर आपका रहेगा सी ऑस्ट्रेलिया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट फाइव नंबर क्वेश्चन आपका, what was the full name of Chris Wallace. Option देख लेते हैं, A Chris Wallace Crabb, B Christopher Keith Wallace, C Christopher Wallace Crabb, D Christopher Keith Wallace Crabb. क्या रहेगा गाइस इसका आंसर? बताएं आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में। साथ ही साथ दोस्तों आप लोग मेरी वीडियोस को लाइक भी करते रहिए, शेयर भी करते रहिए।
बताते रहिए आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। ये सारे आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो मैं करा रही हूँ। तो इसका राइट आंसर रहेगा D, Christopher Keith Wallace Crabb. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। आपका पहला question, who composed the poem Mister Man? बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन देख लेते हैं guys. A Wentworth, B Ada Cambridge, C Kevin Gilbert, D Chris Wallace. क्या रहेगा गाइस, बताएं आप लोग इसका आंसर। तो इसका आंसर आपका रहेगा सी केविन गिलबर्ट। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। Two number question, when did Kevin Gilbert compose the poem Mister Man? Option देख लेते हैं। A 1978, B 1976, C 1975, D 1987। इसका आंसर आपका रहेगा ए 1978। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। Three number question, an outsider living in Australia is. Option देख लेते हैं गाइस इसके। A the mister man, B master man, C native man, D miser man. इसका आंसर रहेगा ए द मिस्टर मैन। ठीक है दोस्तों, next four number question, who are natives in the poem Mister Man? बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा।
साथ ही साथ दोस्तों आप लोग मेरी वीडियो शेयर भी करते रहिए। बताएं इसका आंसर आप लोग। वन सेकेंड गाइस, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग। A original citizen of Australia, D original citizens of England, C original citizens of America, D NRI of Australia. इसका आंसर आपका रहेगा A original citizens of Australia. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। फाइव नंबर क्वेश्चन आपका यह रहा। If the natives are back in the poem Mister Man, yes no में आप लोगों को आंसर देना है। क्या रहेगा गाइज इसका आंसर आप लोग बताएं। ऑप्शन दिए आपके हैं यस, बी, नो, दो ही आपके ऑप्शन हैं इसमें। इसका आंसर आपका रहेगा ए यस। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। One second guys.
फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका, in which country the action of the play the zoo story takes place? Option देख लेते हैं guys, A America, B Japan, C Australia, D Africa. क्या रहेगा इसका आंसर दोस्तों, बताएं आप लोग। मैं फिर से रिपीट करती हूँ क्वेश्चन को। In which country the action of the play the zoo story takes place? अगर दोस्तों आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए सेशन को। इसका आंसर आपका रहेगा वन मिनट, ए नंबर अमेरिका। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। Two number question, how many characters appears on the stage in the zoo story? मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, how many characters appear on the stage in the zoo story? Option देख लेते हैं guys, A only two, B three, C four, D five. इसका राइट आंसर रहेगा ए ओनली टू। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा three number, in the zoo story what is the nature of Peter? Option देख लेते हैं guys, A calm, B violent, C dull, D calm and quiet. मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ question, in the zoo story what is the nature of Peter? बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा।
गाइस शेयर करते रहिए आप लोग, शेयर करने में कोई भी कंजूसी मत करिए। इसका राइट आंसर आपका रहेगा D calm and quiet. Next question 4 number, in the zoo story who is violent by nature? Option देख लेते हैं। A Peter, B Jerry, C Jerry's landlord, D Peterson. बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। इसका आंसर रहेगा बी जेरी। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। 5 number, whether the zoo story is a poem और प्ले और स्टोरी। ऑप्शन देख लीजिए। A poem, B play, C story, D none of these. क्या रहेगा इसका आंसर? फटाफट दीजिए इसका आंसर। तो इसका आंसर आपका रहेगा बी प्ले। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। 6 number, in the zoo story who is prosperous? Option देख लेते हैं। A Peter, B Jerry, C Jerry's landlord, D Peterson. बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। इसका आंसर रहेगा ए पीटर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 7 number, in the zoo story who is poor? Option देख लेते हैं guys. A Peter, B Jerry, C Jerry's landlord, D Peter's son. It's right answer guys B Jerry. Okay guys, next question की तरफ चलते हैं हम लोग।
एट नंबर क्वेश्चन आपका, in the zoo story who is afraid of robin? Option देख लेते हैं guys, A Peter, B Jerry, C Jerry's landlord, D Peter's son. बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। इसका आंसर रहेगा A Peter. Okay guys, next question nine number, in the zoo story who suffers from loneliness? Option देख लेते हैं guys, A Peter, B Jerry, C Jerry's landlord, D Peter's son. बताएं आप लोग इसका आंसर क्या रहेगा। It's right answer B Jerry. Okay guys, next question की तरफ चलते हैं हम लोग अब। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका, to which country did Margaret Atwood belong? Option देख लीजिए guys, A America, B Canada, C Australia, D Africa. क्या रहेगा इसका right answer? It's right answer is B Canada. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका second number, Margaret Atwood published Bodily Harm in. Option देख लेते हैं guys, A 1978, B 1976, C 1975, D 1981। बताएं आप लोग इसका आंसर। इसका आंसर रहेगा डी 1981।
Next question third number, in Bodily Harm what is Rennie Wilford's profession? Option देख लेते हैं guys. A teacher, B reporter, C nurse, D leader. बताइए आप लोग। Tell me guys it's right answer क्या रहेगा? बी रिपोर्टर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन आपका, वन मिनट वेट गाइस। चलिए गाइस क्वेश्चन देखते हैं। In Bodily Harm who involves Rennie Wilford in smuggling? Option A Jack, B Simon, C Laura, D Paul. Right answer है C Laura. Next question five number, in Bodily Harm what does Rennie Wilford smuggle? Option देखते हैं, A gold, B dollars, C weapons, D drugs. बताएं इसका राइट आंसर क्या रहेगा? Its right answer is C weapons. Next question की तरफ चलते हैं हम लोग, six number, in Bodily Harm what is Rennie Wilford's disease? Option देख लेते हैं guys. A heart attack, B cancer, C breast cancer, D throat infection. बताएं आप लोग इसका राइट आंसर क्या रहेगा? Its right answer is C breast cancer. ठीक है गाइस।